हेलो एवरीवन, कैसे हो भाई प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है teachers Adda 24/7 YouTube channel पर। आप सभी का welcome है। मेरा नाम है अनुपम भारद्वाज और मैं आपको एक खास जानकारी देने के लिए आया हूँ आज के सेशन में। हालांकि इस सेशन में ऐसा एक सेशन मैंने कल भी आपके लिए किया था जिसमें मैंने आपको बेसिक जानकारी दे दी थी, लेकिन फिर भी आपके बहुत सारे कमेंट हुए कि सर एक बार पुनः जीआईसी के बारे में जानकारी दी जाए, तो थोड़ा समझने की कोशिश करना। एक भर्ती आजकल काफ़ी माहौल बनाए हुए है, जिस भर्ती का नाम है जीआईसी भर्ती प्रवक्ता पद 2022। समझना आखिरकार आखिरकार जीआईसी के बारे में जो मामला गर्मा गर्म जो मामला बना हुआ है वो उसको समझेंगे थोड़ा सा। एक बच्चों का डाउट है कि आखिरकार सर ये बताइए ये जीआईसी की भर्ती कब तक आ सकती है सर? सर भर्ती कब तक आएगी पहले तो हमको ये बात बताइए। दूसरी बात सर, अगर भर्ती आएगी सर तो उस भर्ती की योग्यता क्या हो सकती है, यानी उस भर्ती को कौन भर सकता है, उसकी योग्यता क्या है, उसका पाठ्यक्रम क्या है सर, और उसकी तैयारी कैसे करें, उसकी तैयारी कैसे करें। तो ये जो आपके सवाल हैं कि जीआईसी भर्ती कब तक आएगी, कैसे उसकी तैयारी करें, उसका पाठ्यक्रम क्या हो सकता है, उसकी योग्यता क्या हो सकती है, इन बातों पर मैं आपसे चर्चा करूंगा। तो जीआईसी प्रवक्ता पद 2022 अगले केवल 4 से 5 मिनट आपको मुझे सुनना है, मैं आपके इसमें सारे के सारे डाउट आपके इसमें क्लियर कर दूंगा। इस बात को थोड़ा सा समझने की कोशिश करना। सबसे पहले आप यहां पर एक ये कटिंग देखिए, कल भी मैंने आपको इस कटिंग के बारे में दिखाया था। यहां पर आप ये कटिंग देख रहे हैं, लिखा है एक अच्छी खबर है किसके लिए भैया, विद्यार्थियों के लिए। और वो अच्छी खबर क्या है ध्यान रखिएगा, जीआईसी में लेक्चरर के अट्ठाईस पदों पर होगी भर्ती। राज्य ब्यूरो प्रयागराज राजकीय इंटर कॉलेज जीआईसी में लेक्चरर के अट्ठाईस पद खाली हैं। इन पदों पर भर्ती के लिए अधियाचन उत्तर प्रदेश को लोक सेवा आयोग को भेजा गया है। अगले कुछ महीनों में इन पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। तो अगले कुछ महीनों में अर्थात सर ये बताइए फॉर्म कब से भरे जाएंगे, तो फॉर्म कब से भरे जाएंगे मान के चलिए आज क्या है, आज है 21 जुलाई, तो जुलाई का अर्थ क्या होगा, एक महीने आप मान के चलिए कि जुलाई अगस्त, अगस्त में आप मान के चलिए अगस्त के अगस्त के मध्य में, अगस्त के मध्य में क्या हो सकते हैं भैया, फॉर्म भरे जा सकते हैं भैया। इन पदों पर भर्ती से जीआईसी में शिक्षकों की कमी दूर होगी। प्रदेश भर के अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षकों की भर्ती माध्यमिक सेवा चयन बोर्ड करता है, जबकि राजकीय विद्यालयों में शिक्षकों की भर्ती उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग करता है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी के द्वारा इसकी भर्ती की जाती है। ध्यान रखिएगा, कह रहा है माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षकों की भर्ती माध्यमिक सेवा चयन बोर्ड करता है, लेकिन जब राजकीय विद्यालयों की बात आएगी तो जो राजकीय विद्यालय होंगे उन राजकीय विद्यालयों में जो भर्ती होगी ध्यान रखिएगा वो भर्ती किसके द्वारा होगी, यूपीपीएससी के द्वारा होगी। हाल ही में 1340 पदों पर आयोग ने शिक्षकों की भर्ती की है। आयोग ने 16 विषयों के शिक्षकों की भर्ती करके माध्यमिक शिक्षा निदेशालय को भेज दिया है।
निदेशालय ने उनको कॉलेज आवंटित किया जा रहा है, जल्द ही इसे चयनित शिक्षकों की जीआईसी में तैनात कर दिया जाएगा। इसके अलावा राजकीय विद्यालयों में पुरुष के लेक्चरर के 1808 और महिला के लिए एक हजार उनसठ, यानी 1808 किसके भैया मेल और 1059 किसके भैया, ऐसा आंकड़ा है कि फीमेल के पद खाली हैं। इन पदों को भरने के लिए माध्यमिक शिक्षा निदेशालय से कुछ महीनों पहले अधियाचन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को भेज दिया गया था। अधियाचन पहले ही भेज दिया गया है। आयोग ने उस अधियाचन को यह कहकर वापस कर दिया गया कि इसमें लेक्चरर के लिए निर्धारित योग्यता में समकक्षता को स्पष्ट उल्लेख नहीं है। यह समकक्षता बड़ा बवाल है, इसकी योग्यता चाहिए बीएड और उसके समकक्ष। अरे भैया समकक्ष को थोड़ा परिभाषित तो करिए, ये तो चलो एक बहुत नॉर्मल सी बात है कि बीएड चाहिए उसके सम और उसके समकक्ष कौन कौन सी डिग्री हो सकती है उनके बारे में आप बताइए तो सही भैया। और देखो ये जानकारी बड़ी अहम है, अगर आपको ऐसी जानकारी अच्छी लग रही है तो आप इस चैनल को ना सब्सक्राइब कर लेना भैया, क्योंकि इस चैनल पर मेरा नाम अनुपम भारद्वाज है और मैं ऐसी जानकारी आपको देता रहता हूं, तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लेना। हाईकोर्ट के निर्देश के क्रम में विभाग को ही समकक्षता की स्थिति स्पष्ट करनी है। आयोग के सचिव जगदीश ने बताया कि माध्यमिक शिक्षा निदेशालय से समकक्षता का निर्धारण किया जा रहा है, उसका निर्धारण होने के बाद फिर से अधियाचन आयोग आएगा और और भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। इसी के साथ ही पूर्व में हुई भर्ती से जो पद बच गए हैं उन पदों पर भी भर्ती होगी, इसलिए पदों की संख्या बढ़ सकती है। सोच रहे हैं पूर्व में भी पदों की संख्या खाली रह गई है, तो आप मान के चलिए कि ये जो पद आज अट्ठाईस सौ सड़सठ पद हैं, ये कम से कम पद तीन हजार पैंतीस सौ पद ये बढ़ सकते हैं और ये तीन हजार पैंतीस सौ पद काफी होते हैं। इस बात को ध्यान समझने की कोशिश करिएगा। इस अखबार की कटिंग के माध्यम से आप ये भी समझ गए कि फॉर्म लगभग कब तक हो सकते हैं, अगस्त में फॉर्म हो सकते हैं। तो जब अगस्त में फॉर्म हो सकते हैं तो सर ये बताइए परीक्षा कब हो सकती है? तो देखिए ध्यान समझिएगा, परीक्षा की तिथि क्या हो सकती है, दिसंबर के भाई अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दो से तीन महीने तो आपको दिए जाएंगे। तो दिसंबर में क्या करा ली जाएगी भैया, इसकी परीक्षा भी आपको करा ली जाएगी। तो पहला जो आपका कमेंट था कि भर्ती कब तक आ सकती है, तो भर्ती भैया मान के चलिए आपके अगस्त में क्या आ सकती है भैया, भर्ती आ सकती है भैया। परीक्षा कब हो सकती है, तो अब मान के चलिए दिसंबर में क्या हो सकती है भैया, इसकी परीक्षा हो सकती है भैया। कैसे करें तैयारी, बहुत बढ़िया। और पाठ्यक्रम एवं योग्यता क्या है, अच्छा अब योग्यता क्या है भैया, तो योग्यता आप जानते हैं क्या हो सकता है भैया, संबंधित विषय में आपने क्या कर रखा हो भैया, मास्टर की डिग्री हो आपके पास में, और आपके पास में क्या होना चाहिए भैया, बीएड होना चाहिए। आपके पास में क्या होना चाहिए भैया, बीएड होना चाहिए। इस बात को थोड़ा सा यहां पर समझने की कोशिश करना, मतलब संबंधित विषय में मास्टर होना चाहिए और आपका बीएड होना चाहिए बस, और किसी चीज की जरूरत नहीं है, ना किसी सीटेट की जरूरत है, ना किसी टेट की जरूरत है, केवल इसमें मास्टर चाहिए और आपका बीएड चाहिए और आपका पेपर होगा बढ़िया। दूसरी बात, अब थोड़ा Syllabus पे भी बात करेंगे भाई, ये आपके क्वेश्चन क्लियर हो गए, भर्ती कब तक आ सकती है, पाठ्यक्रम क्या हो सकता है और योग्यता क्या, योग्यता आपको समझ में आ गया, संबंधित विषय में मास्टर और बीएड होना चाहिए आपका। अब बात है कैसे करें तैयारी, ये क्वेश्चन है। अब मैंने आपको बताया इसकी भर्ती करा कौन रहा है, यूपीपीएससी इसकी भर्ती करा रहा है। भैया जब यूपीपीएससी भर्ती कराएगा तो उसके अपने अलग ही नियम कानून है। वो नियम कानून क्या भैया कि वो एक तो प्री की परीक्षा कराएगा, एक आपकी परीक्षा कराएगा मेंस की परीक्षा कराएगा। तो सेम यहां पर भी आपके जीआईसी में ही वही होगा। यहां पर प्री की परीक्षा दो पार्ट में, एक तो भैया हमारे पार्ट वन, एक हो जाएगी हमारी भैया पार्ट टू। पार्ट वन में यहां पर हमारे 40 क्वेश्चन है और एक किसके भैया हमारे कंबाइंड जीके जीएस के 40 क्वेश्चन है यहां पर। पार्ट टू में हमारे यहां पर 80 क्वेश्चन है और ये आपके सब्जेक्ट कंसर्न यानी जो आपका सब्जेक्ट है, जो आपका विषय है। जैसे अगर मैं बात कर लूं, आपने एमए किया हुआ है, आपने एमए किया है हिस्ट्री से, ज्योग्राफी से, पॉलिटी से, सिविक्स से, या जिसको माफ करिएगा पॉलिटिकल साइंस से, या आपने इसको इकोनॉमिक्स से आपने एमए किया है, है ना। कोई भी सब्जेक्ट आपने फिलोसफी से किया है, आपने सोशोलॉजी से किया है, आपने किसी से भी मास्टर्स किया है, तो वहां पर ये 80 प्रश्न उससे जुड़े हुए पूछे जाएंगे। फॉर एन एग्जाम्पल आपने एमएससी किया, आपने एमएससी केमिस्ट्री से किया है और मैं एमएससी मैथ्स से, आप एमएससी फिजिक्स से हैं, एमएससी बायोलॉजी, जूलॉजी, बॉटनी वगैरह, तो यहाँ पर ये संबंधित विषय 80 उसी से आएंगे, लेकिन यहाँ पे 40 क्वेश्चन जीके जीएस के फिक्स रहेंगे। कुल मिलाकर के कितने क्वेश्चन हो जाएंगे, 120 क्वेश्चन यहाँ पर आपके हो जाएंगे, पेपर वन में हो जाएंगे। उसके बाद पेपर वन के बाद आपको देना होगा पेपर टू, और पेपर टू में ध्यान रखिएगा यहां पर आपसे लगभग जहां तक जो पुराना सिलेबस कहता था उसके अनुसार 50 नंबर की आपसे हिंदी पूछी जाएगी, 50 नंबर की आपसे ध्यान रखिएगा यहां पर उसका निबंध पूछा जाएगा। क्या पूछा जाएगा भैया? निबंध पूछा जाएगा यहां पर। और यहां पर फिर 300 नंबर की, 300 मार्क्स की आपसे एक लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। क्या किया जाएगा भैया? लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, जिसमें आपको प्रश्नों के उत्तर लिख करके देने होंगे भैया। क्या? प्रश्नों के उत्तर आपको लिख करके देने होंगे। फॉर एन एग्जांपल अगर हमसे पूछे भैया, बहुत ही नॉर्मल सा, कि भारत का भौतिक विभाजन, भारत का भौगोलिक विभाजन को, भारत के भौगोलिक विभाजन को विभाजन को संक्षिप्त में समझाइए, संक्षिप्त में। अब आपको ये तो बहुत बेसिक क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि यही क्वेश्चन आएगा, मैं बस आपको बता रहा हूं कि भारत के भौतिक विभाजन को संक्षिप्त में समझाइए। तो आपको बताना भैया भारत को चार भौतिक प्रदेश में बांटा गया है, जिसमें उत्तर के पर्वतीय क्षेत्र, मध्य का मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, तटीय मैदान एवं द्वीप। इसकी संरचना ये है, ये जो ऊपर वाला क्षेत्र है ऐसे ऐसे प्लेटों के टकराव के कारण, प्लेटों की गति के कारण इस तरीके से भारत का भौतिक विभाजन हुआ। प्रायद्वीपीय पठार जो वो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है, ऊपर का हिस्सा वगैरह वगैरह। यहाँ पर आपको लगभग वो आपसे डेढ़ सौ शब्दों में, एक सौ पच्चीस शब्दों में, ढाई सौ शब्दों में यहां पर आपके आंसर्स को लिखवाएगा। तो ऐसे तो 300 नंबर होंगे, 50 नंबर की हिंदी, 50 नंबर की निबंध। निबंध में आपसे ऐसे लिखवाया जाएगा, किसी भी चीज पर लगभग हजार शब्दों में आपसे ऐसे लिखवाया जाएगा। तो कुल मिलाकर के ये बड़ी शानदार सी भर्ती आपके लिए हो जाएगी। सर जीआईसी में पॉलिटिकल साइंस की वैकेंसी आएंगी। देखिए कीर्ति वर्मा जी, वैकेंसी तो सब आएंगी, ऐसा नहीं है सारे सब्जेक्ट में आएंगी, लेकिन कितनी आएंगी अब ये तो नोटिफिकेशन आने पर पता चलेगा। बात क्लियर भैया, बहुत बढ़िया। आप सभी को नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आ, सर क्वालिफिकेशन क्या है? नितिन कुमार जी क्वालिफिकेशन बता तो दिया मैंने आपको प्रभु। क्वालिफिकेशन आपकी क्या भैया, संबंधित विषय में आपसे मास्टर होना चाहिए और आपकी बीएड होनी चाहिए। आपका मास्टर्स में एमए है, एमएससी है और आपका जो भी है और बीएड होनी चाहिए।
सर पीजी के बाद बीएड कंपलसरी है क्या? बी हाँ अखिलेश जी, बीएड बिल्कुल कंपलसरी है, आपके पास बीएड होना चाहिए। जरूरी नहीं है कि बीएड बाद में किया हो, पहले आपने फॉर एग्जांपल बीए किया, फिर आपने बीएड कर लिया, फिर आपने उसके बाद एमए कर लिया, तो क्या दिक्कत है। बीएड और एमएड, बीएड और एमए आपके पास होना चाहिए। एमए मतलब एमएससी भी हो सकती है, मास्टर्स होना चाहिए। सर एमए में किस सब्जेक्ट में सबसे ज्यादा वैकेंसी आती है? शर्मा नेहा जी, अभी इसके बारे में ऐसा कुछ कहना उचित नहीं हो सकता, क्योंकि अभी हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं आया, क्योंकि यहां पर आयोग ने यह बात कह दी है भैया कि लगभग अट्ठाईस सौ सड़सठ पद हैं और यहां पर भी अगर कुछ पूर्व पद भी खाली हैं तो इससे पदों की संख्या बढ़ सकती है। तो फॉर एग्जांपल मान के चलो तीन हजार पैंतीस सौ पद तो आएंगे ही आएंगे। अब वो तो आयोग उसके अकॉर्डिंग निकाल के देगा ना कि भाई कितने पद कहां कहां पर खाली है। बात क्लियर भैया? चलिए, टेट मांगते हैं? बिल्कुल नहीं मांगते, मैंने आपको बता दी। इस वीडियो को पुनः आप एक बार देख लीजिएगा, जिसके भी डाउट हैं आपके सारे के सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। फिलहाल आपको पता है कि ये भर्ती जोरों शोरों से है, तो ये भर्ती निकलेगी। बिल्कुल आपको पता है जैसे जीआईसी की भर्ती है, जीआईसी से जुड़ी हुई भर्ती होती है, जैसे टीजीटी और पीजीटी की भर्ती, टीजीटी पीजीटी की भर्ती होती है। और जैसे हम टीजीटी पीजीटी का कोर्सेज करा रहे हैं, हजारों विद्यार्थियों ने एडमिशन लिया है। सेम जैसे जीआईसी की भर्ती निकलेगी, जीआईसी का सेपरेट बैच मैं अनुपम भारद्वाज स्पेशल अपनी पूरी टीम teachers adda के साथ में हम लोग आपके लिए बैच लेकर के आएंगे। अभी टीजीटी पीजीटी के बैचेस भी चल रहे हैं, आप चाहें तो उन बैचेस को क्या कर सकते हैं भैया, ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा जो ऐप है उस ऐप का नाम है adda247 की ऐप, जिसकी लिंक जो है आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो आप अगर वहां पर जाएंगे, आप देखेंगे तो आप जैसे ही वहां पर जाएंगे आपको ऑल कोर्सेज में टीचिंग कैटेगरी मिलेगा और टीचिंग में आपको यहां पर जाना यूपी टीजीटी और पीजीटी में, क्योंकि फिलहाल अभी यूपी टीजीटी की पीजीटी की भर्ती की जबरदस्त निकली हुई है। तो टीजीटी में आपको पता है, यहां पर देखिए TGT PGT biology, home science, science, physical education, geography, history, SST, सारी की सारी भर्ती आपको यहां पे निकली हुई है। अगर आप यहां पे देख पा रहे होंगे तो ये यूपी पीजीटी ज्योग्राफी, मैं ही हूं अनुपम भारद्वाज, और ये यूपी टीजीटी एसएसटी की मैं आपको तैयारी कर रहा हूं। तो टीजीटी और पीजीटी की अभी हम यहां पर तैयारी करा रहे हैं भैया, आप इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्काउंट के लिए एक कूपन कोड हमारे यहां पर लगता है, जिस कूपन कोड को लिख लेना वाई चार सौ पच्चीस। जब आप बैच परचेस करोगे, जैसे आप टीजीटी एसएसटी की तैयारी कर रहे हो, आपने इस बैच को परचेस किया, तो वैसे तो भाई देखो बैच है यहां पर नौ या नौ सौ निन्यानवे का, अब इतना तो कोई नहीं दे सकता, तो मैं आपको एक तिलिस्मी कोड बता दे रहा हूं और कोड है भैया ध्यान रखिएगा वाई चार सौ पच्चीस, कॉपी पे लिख लेना वाई चार सौ पच्चीस। और जैसे आप इसको अप्लाई करोगे भाई साहब, एक जादू आपको देखने को मिलेगा। और वो जादू क्या होगा भैया ध्यान रखिएगा कि ये बैच आपके लिए केवल बाईस सौ निन्यानवे का हो गया और यहां पर लिखा है सतहत्तर परसेंट ऑफ। लेकिन ये काम हो रहा है वेबसाइट से, थोड़ा और आपके लिए डिस्काउंट करा दूं। आप अगर हमारी मोबाइल की ऐप से इस कोर्स को खरीदोगे तो आपको एक परसेंट का डिस्काउंट और मिल जाएगा और एक कोर्स आपका लगभग लगभग हो जाएगा इक्कीस सौ अस्सी रुपए या इक्कीस सौ रुपए के लगभग आपका ये बैच यहां पर हो जाएगा।
तैयारी को मजबूत रखिए। जीआईसी की भर्ती आने वाली है अगस्त के लगभग, बढ़िया बैच बनाएंगे उसका, बढ़िया तैयारी करेंगे जीआईसी में। और आपका मास्टर्स चाहिए, बीएड चाहिए, योग्यता और कुछ नहीं, 21 से आपकी न्यूनतम आयु है। बात के लिए भैया बीएससी, बीएड और एमए बहुत बढ़िया, आप तुरंत भर सकते हैं। मेरा बीए बीएड है, मैं कर सकती हूँ? नहीं, बीए है नहीं कर सकते आप ज्योति यादव जी, क्योंकि उसमें मास्टर की डिग्री चाहिए, क्योंकि आपको इंटर कॉलेज में पढ़ाना है। सर मेरा एमएससी कंप्लीट है और मेरा बीएड फाइनल ईयर स्टार्ट हुआ है इस बार, तो क्या मैं एलिजिबल हूँ? जी नहीं, अभी तक तो देखिए प्रज्वल जी तिवारी जी, अभी तक तो आ, जो परस्यूइंग वाले हैं, मतलब जो अंतिम वर्ष में, उनको अप्लाई नहीं किया गया, लेकिन अब नोटिफिकेशन आने पर पता चलेगा कि इस बार आयोग और उसमें क्या कह सकता है। नेगेटिव मार्किंग भी ठीक है, ओके, चलिए ओके सर। सर गारन ग्रेजुएशन और पीजी के परसेंटेज कितनी होनी चाहिए? शिवांगी जी परसेंटेज कुछ नहीं, बस 50 परसेंटेज आपकी होनी चाहिए। ऐसा कोई उसने कहा नहीं है कि नहीं भाई 50 परसेंट होना चाहिए, लेकिन फिर भी कम से कम न्यूनतम आपकी जो मास्टर्स में डिग्री में या आपके ग्रेजुएशन में 50 परसेंट अंक तो आपके पास होने चाहिए। सर लास्ट टाइम पीजी वाले भी फिल कर सकते थे, बीएड कंपलसरी नहीं थी, ऐसा इस बार बीएड कंपलसरी है। आ, ऐसा तो अब देखिए नोटिफिकेशन आने पर ही पता चलेगा। बात क्लियर भैया? चलिए तो बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आज के सेशन को ज्वाइन करने के लिए। यूपी ओनली या होल इंडिया कहीं से भी आप फॉर्म भर सकते हैं। सेशन अच्छा लगा हो तो इसको शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का इस सेशन को ज्वाइन करने के लिए। नमस्कार, राम राम, राधे राधे।